दोस्तों इंडियन पोस्ट पेमेंट की तरफ से आ गया है एक शानदार अपडेट। अब आप अपने घर से ही, आप अपने घर पर बैठ के ही आप अपने aadhar card me mobile number को लिंक कर सकते हो। दोस्तों कैसे करना है सब कुछ इस वीडियो में आज हम सीखने वाले हैं। दोस्तों आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको अपॉइंटमेंट बुक करना है। आप Indian post payment bank new update की वजह से अब आप घर बैठे ही आप अपने aadhar card me mobile number add कर सकते हो। आप अपने aadhar card me mobile number को लिंक कर सकते हो। मोबाइल नंबर कैसे लिंक करना है ये सब कुछ जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों अपने aadhar card में घर बैठे ही मोबाइल नंबर ऐड करने के लिए सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद सर्च बार में टाइप कर देना है IPPB और दोस्तों आपको सर्च कर देना है। जैसे ही आप IPPB लिखकर सर्च करोगे तो आपके सामने पहली वेबसाइट ओपन हो जाएगी, इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक। आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है IPB customers India post payment bank. आपको इसी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यह अपडेट आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों अब आप घर बैठे ही IPB से आप अपने aadhar card me mobile number को ऐड कर पाओगे। आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप लोग देख सकते हो आपके सामने जो है पेज ओपन हो रहा है। यहाँ पर थोड़ा टाइम लग रहा है क्योंकि आप लोग देख सकते हो कि नेट की स्पीड जो थोड़ी स्लो है। आप लोग देख सकते हो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक की वेबसाइट जो है पूरी तरीके से ओपन हो गई है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। Door step banking service request form, मतलब कि दोस्तों आपको कहीं भी नहीं जाना है, आपके घर पर ही व्यक्ति आएगा पोस्ट पेमेंट से, इंडियन पोस्ट से। वो क्या करेगा, आपका घर से ही आपका aadhar card me mobile number update करके जाएगा। आपको उसके लिए एक फॉर्म को फिल करना होगा। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जिसमें से दोस्तों आपको एक ऑप्शन कुछ इस तरीके से नीचे देखने को मिल जाएगा, आधार मोबाइल अपडेट। आपको दोस्तों इस पर टिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस में से आप इस ऑप्शन आधार मोबाइल अपडेट पर क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हो नीचे आपको एक फॉर्म दिखाई देगा। इस फॉर्म को करना होगा फिल। आप देख सकते हो पहला लिखा हुआ है सेल्यूलेशन चूज एन ऑप्शन। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, मिस्टर, मिसेस, एम एस। यदि आप दोस्तों पुरुष हैं तो आपको एम आर सेलेक्ट करना है, यदि आप स्त्री हैं तो आपको एम आर एस सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों मैं पुल्लिंग हूँ तो मैं एम आर पर सेलेक्ट कर दूंगा। यदि आप पुरुष हैं, मेल हैं तो आपको एम आर सेलेक्ट करना है, यदि आप फीमेल है तो आपको दूसरा वाला ऑप्शन जो है एम आर एस सेलेक्ट कर लेना है। आप देख सकते हो हमने यहाँ पर एम आर सेलेक्ट कर लिया है। अब आपको यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट नेम, जैसे कि आपका नाम मान लीजिए नमन कुमार है तो फर्स्ट नेम में नमन, दूसरे में कुमार डाल देना है। तीसरे में दोस्तों आपको उस मोबाइल नंबर को डाल देना है जिसको आप aadhar card में अपडेट कराना चाहते हो, aadhar card में लिंक कराना चाहते हो। उस मोबाइल नंबर को डालने के बाद जो आपको लिंक करना है, फिर आपको चौथे नंबर पे ईमेल डाल देनी है। ईमेल डालने के बाद आप जिस जगह रह रहे हो आपको वह एड्रेस फर्स्ट में डाल देना है और वही एड्रेस दूसरे में डाल देना है। फिर आपको यहाँ पर क्या करना है, पिन कोड जो है आपको यहाँ पर पिन कोड सिलेक्ट कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको पिन कोड डालकर दिखा देता हूँ, आप लोग देख सकते हो पिन कोड डालने के बाद नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस नीचे ऑप्शन देखने को मिल रहा है। आपको क्या करना है, यहीं पर nearest post office select an option के सामने आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर पूरी की पूरी जो है एक लिस्ट ओपन हो जाएगी। अभी इसमें टाइम लग रहा है क्योंकि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ये सर्कल घूम रहा है, मतलब कि हमारा जो है पोस्ट ऑफिस का पिन कोड है जो हमने यहाँ पर डाला हुआ है वो यहाँ पर दोस्तों चेक हो रहा है। तो दोस्तों तब तक हम जो है वेट कर लेते हैं और ऊपर क्या करते हैं, नाम, फर्स्ट नाम और लास्ट नाम और मोबाइल नंबर, ईमेल और एड्रेस फर्स्ट लाइन और एड्रेस सेकंड लाइन को डाल देंगे। इससे पहले हम इसको जो है कर लेते हैं फर्स्ट नेम और last name, mobile number, email, address और एड्रेस सेकंड लाइन में डाल देते हैं। फर्स्ट नेम में जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ N A M A N, first name में जैसे मैंने नमन डाला, दूसरे में जैसे आपको लास्ट नेम डाल देना है, जैसे मैं यहाँ पर कुमार डाल देता हूँ। फिर आपको यहाँ पर दोस्तों मोबाइल नंबर डाल देना है। दोस्तों मोबाइल नंबर और ईमेल और एड्रेस को डाल देते हैं। आप देख सकते हो हमने यहाँ पर मिस्टर सेलेक्ट किया, फर्स्ट नेम डाला, लास्ट नेम डाला, मोबाइल नंबर डाला, ईमेल डाला, एड्रेस डाला, फर्स्ट लाइन एड्रेस डाला, second line pin code select किया। अब नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने पूरी की पूरी लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी। तो मैं यहाँ से अपना पोस्ट ऑफिस जो नियरेस्ट है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही आप लोग देख सकते हो मैंने नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस सिलेक्ट किया तो आप लोग देख सकते हो अच्छी तरीके से पूरा फॉर्म फिल हो गया और नीचे के जो ऑप्शन थे लिंक्ड IPBP ब्रांच वो अपने आप फिल हो गई, डिवीजन अपने आप फिल हो गया, रीजन अपने आप फिल हो गया, सर्कल अपने आप फिल हो गया, स्टेट अपने आप फिल हो गया। फिल होने के बाद आप यहाँ पर कुछ लिख भी सकते हो, जैसे कि मैं लिख देता हूँ link, link mobile, mobile number In Aadhaar, A D H A R, Aadhaar card, ये मैं लिख देता हूँ। ये लिखने के बाद आपको इस पर टिक कर देना है। यहाँ पर लिखा हुआ है I agree term and condition, मतलब जो भी इनकी टर्म एंड कंडीशन है वो लिखने के बाद आपको ये कैप्चा जैसा दिख रहा है आपको बिल्कुल बिल्कुल ये कैप्चा डाल देना है। जैसे ही आप ये कैप्चा डाल दो, कैप्चा डालने के बाद आपको यहाँ पर एक सबमिट का बटन यहाँ पर दिख जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट कर दोगे तो क्या होगा, ये पूरा का पूरा सिस्टम आईपीबी के पास चला जाएगा और वहाँ से आपके पास क्या होगा, एक व्यक्ति आपके पास घर आएगा और घर आकर वो क्या करेगा, आपके aadhar card me mobile number को अपडेट कर देगा। आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। वो व्यक्ति आपके घर आएगा aadhar card me mobile number link करने के लिए, तो दोस्तों जब वो आपके aadhar card me mobile number link कर देगा तो आपसे दोस्तों एक चार्ज लिया जाएगा, जो भी लीगल होगा उनके अनुसार। तो दोस्तों आपसे जो है कुछ ना कुछ पैसे लगेंगे उनके अनुसार।